दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप food truck business या food cart business कर सकते हैं और इसमें सक्सेस हो सकते हैं। फूड कार्ट मैन्युफैक्चरिंग जो कार्ट बनते हैं उसके बारे में हमने पास्ट में वीडियो बनाए हुए हैं, तो हम यही बताएंगे कि आप किससे बनवा सकते हो, उनके लिंक हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। तो food truck business या food cart business एक है दोस्तों, एक होते हुए भी ये बिजनेस एक नहीं है, मॉडल्स में अंतर है, तो वीडियो आप अंत तक देखें। तो सबसे पहले बात करते हैं ये होता क्या है। दोस्तों, अगर आपको फूड सेल करना है तो दो तरीके हैं, या तो आप दुकान में सेल करेंगे और दूसरा तरीका है या आप फूड कार्ट या food truck business करेंगे। इंडिया के बाद मेनली food truck सक्सेस है और इंडिया में मैं रिकमेंड करता हूँ स्टार्टिंग कर रहे हैं तो फूड कार्ट करिए। अंतर क्या है वो मैं आपको बता दूँ। देखिए दोस्तों, जब आप दुकान से कोई फूड का बिजनेस करते हैं तो क्या होता है, आपको दुकान का रेंट देना है, उसके अलावा आपको बिजली का भी बिल देना है, अगर पानी का कनेक्शन है तो पानी का भी बिल देना है, अगर किसी सोसाइटी में तो मेंटेनेंस भी देनी है, यानी आपके खर्चे ऑलरेडी बढ़ जाते हैं और स्टार्टिंग में अगर पहला बिजनेस है तो आपके लिए बिल्कुल दिक्कत हो सकती है। वहीं फूड कार्ट या food truck के केस में क्या होता है, आपको नगर निगम में केवल पर्ची आपको वहाँ से लेनी होती है और बहुत सारी जगह उसकी भी जरूरत नहीं होती, सीधे स्टार्ट कर लेते हैं और आपका जो बिजनेस है स्टार्ट हो जाता है, आपका रेंट बच जाता है और बाकी जो चीज़ें हैं वो बच जाती हैं। तो इसीलिए फूड कार्ट का बिजनेस या food truck का बिजनेस सक्सेसफुल बिजनेस है। कब है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यही है मेनली कि आप एक स्टॉल पे, वो स्टॉल चलती फिरती भी हो सकती है, आ, आपका मेन पावर से भी चलने वाली हो सकती है, इलेक्ट्रॉनिक भी चलने वाली हो सकती है। उसके द्वारा food business करते हैं, इसको आप food cart business कहते हैं। अगर वहीं आप फूड के लिए ट्रक या बसें यूज करते हैं तो उसको food truck business हम बोल सकते हैं। ये हो गया इसका इंट्रोडक्शन। अब क्या ये बिजनेस प्रॉफिटेबल है? बिल्कुल दोस्तों, ये बिजनेस प्रॉफिट बिल्कुल दोस्तों ये बिजनेस प्रॉफिटेबल है। इसमें जैसे मैंने बताया आपका मेन पावर ही इंपॉर्टेंट है मेनली, आपका रेंट नहीं होता, बाकी बिल्स नहीं होते, तो आप सीधे से जो कॉस्ट कम होती है वो कंज्यूमर में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यानी कोई भी मान के चलिए फूड आइटम जो शॉप पे आपको सौ रुपये का बेचना है, आप रोड साइड साठ या सत्तर रुपये का बेच सकते हैं। अब इसमें एक दिक्कत आती है बस इसके प्रॉफिट में, आप अगर ये बिजनेस फर्स्ट टाइम करते हैं और आपके पास पूंजी लिमिटेड है तो आप खुद ही सेफ होनी चाहिए, यानी खुद ही आपको फूड बनाना आना चाहिए। अगर आप डिपेंड करते हैं कि मैं कहीं से मैन पावर हायर कर लूँगा, वो आके काम करेगी, दोस्तों मैं अक्सर food business मैंने देखे हैं, मैंने विजिट भी किए हैं कई कार्ट। होता क्या है, कुछ दिनों बाद जो मैन पावर है, जो सेफ है, चला जाता है किसी न किसी लॉजिक की वजह से।
और मेनली ये दिक्कतें तब आती हैं जब बिजनेस में आप नए होते हैं, पूंजी कम होती है, तो लोगों के नख जो एम्प्लॉय होते हैं उनके नखरे बहुत ज़्यादा होते हैं। मैं आपको बताऊँ, जैसे अब हमारे यहाँ भी दिवाली सीजन आएगा, कोई न कोई भाग जाएगा, है ना। तो ये अक्सर ऐसा दिक्कतें आती हैं जो पूरी साल आराम से काम करते हैं, दिवाली में नखरे दिखाते हैं। तो मेनली आपका बिजनेस नया है या तो आपके पास बहुत ज़्यादा फंडिंग है तो आप इस मॉडल पर काम करिए कि आप सेल्फ हायर कर लीजिए, और अदरवाइज़ आपको ये बिजनेस आना चाहिए। मान लीजिए आपका मोमोज़ का फूड कार्ट है तो आपको मोमोज़ बनाने आने चाहिए, ठीक है, तो आप प्रॉफिट में हैं। इसमें मेन पावर की आपको मेनली दिक्कत आती है। दूसरा प्रॉफिट कब है, देखिए आपको एक पर्टिकुलर सेगमेंट पर कमांड रखनी होगी। फूड कार्ट जो बिजनेस है उसमें ऐसा नहीं है कि आप पचास आइटम बेच लोगे, ठीक है, मटर पनीर, शाही पनीर, दाल मखनी, पालक पनीर, ये वो चापे वगैरह, नहीं। अगर आप चाप सेल कर रहे हैं तो चाप सेल करिए, मोमो सेल कर रहे हैं तो मोमो सेल करिए। यानी आपकी कमांड होनी चाहिए एक प्रोडक्ट, वन सिंगल प्रोडक्ट। अब वन सिंगल प्रोडक्ट से मतलब नहीं कि मोमोज ही बेच रहे हैं, मतलब मोमोज से संबंधित, जैसे मोमोज आप बेच रहे हैं उसके साथ आप सोडा ऐड कर सकते हैं, सोडा में कई टाइप के सोडा कर सकते हैं, मोमोज भी कई टाइप के होते हैं, तंदूरी मोमोज हो गए आपके, फ्राइड मोमोज हो गए, मिक्स मोमोज हो गए, नॉन वेज वाले मोमोज हो गए, ठीक है, इस टाइप के मोमोज ऐड कर सकते हैं। अगर मोमोज हैं तो आप उसके साथ रोल्स दे सकते हैं, ठीक है। या दूसरा, अगर आप बर्गर सेल कर रहे हैं तो बर्गर की रेंज ला सकते हैं, लेकिन आप ऐसा नहीं कर सकते बर्गर भी सेल कर रहे हैं, पूड़ी भी सेल कर रहे हैं, कचौड़ी भी सेल कर रहे हैं, समोसे भी सेल कर रहे हैं, फेल हो जाओगे, फिर आपको मेरी बात याद आएगी, ठीक है। तो प्रॉफिट वाला है। अब तीसरा आता है भाई food truck लें या फूड कार्ट लें। चलिए इसमें थोड़ा सा बताने से पहले इसमें एक पॉइंट और कर लेते हैं। प्रॉफिट में आपकी सबसे इंपॉर्टेंट है लोकेशन। देखो फूड का आइटम है, ऐसा नहीं कि आप जंगलों में खोल लेंगे तो चल जाएगी, ठीक है। फूड के लिए फूड को खाने वाले होने चाहिए, तो कहाँ चलेगी? हॉस्पिटल है, कॉलेज है, आ, कोई कम्युनिटी सेंटर है, मेन मार्केट है, वहाँ चलेगी। किसी इंडस्ट्री एरिया में लेके चलेगी नहीं चलेगी। वहाँ चलेंगी नान बेचने वालों की दुकान है, छोले भटूरे वालों की दुकान है। तो लोकेशन सबसे इंपॉर्टेंट है। लोकेशन की सर्च करिए, कोई ऐसा मार्केट है जहाँ लोग शाम को शॉपिंग करने जाते हैं, तो इस टाइप की लोकेशन को सर्च करिए। देखिए फूड के बिजनेस में चाहे आप दुकान पे कर लें, रेस्टोरेंट खोल लें, कितना भी पैसा लगा दें, लोकेशन मस्ट है। खाना के लिए, इस टाइप के खाने के लिए, मोमोज खाने के लिए कोई पाँच या दस किलोमीटर दूर नहीं जाएगा। वो घर से नीरज देखते हैं कि घर जा रहे हैं, मोमोज पैक करा लेते हैं, चाउमीन पैक करा लेते हैं, बर्गर पैक करा लेते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है मेन चीज़ लोकेशन। अब तीसरा पॉइंट आता है food truck या food Cart. दोस्तों अब दोनों में जैसे मैं स्टार्टिंग में बताया, दोनों सेम होते हुए अलग अलग है। देखिए food Cart का क्या है आपका, कम पूंजी तो भी स्टार्ट हो जाएगा। ये बन जाता है आपका मेन पावर वाला, पच्चीस हज़ार से स्टार्ट है और आप दो लाख तक जा सकते हैं, ठीक है। अब दो लाख वाले में क्या होगा, इसमें आप इलेक्ट्रॉनिक रिक्शा लगवा सकते हैं, चिमनी लगवा सकते हैं, fan, light, non light, display वगैरह सब लगवा सकते हैं, ठीक है। पच्चीस हज़ार वाला मेन पावर होगा, सिंपल अपना कार्ट को ले जाइए, चला के ले जाइए। ये ये आपका food Cart है, ठीक है, ये आपका food Cart है। अब food truck कहाँ है, मान लीजिए आपको बड़ी रेंज रखनी है, food truck Cart का क्या है, लिमिटेड जो फूड है वो जाएगा, है ना, कोई ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा आप फूड ले जाएंगे, लिमिटेड फूड आप ले जा सकते हैं। food truck में क्या है, आप पूरी क्वांटिटी ले जा सकते हैं, किसी दिन बड़ा ऑर्डर मिले वो भी पूरा कर सकते हैं। लेकिन क्या है, अगर फर्स्ट टाइम फूड का बिजनेस कर रहे हैं और पैसे और मैन पावर की दिक्कत है और आपको एक्सपीरियंस की दिक्कत है, food truck का बिजनेस न करें। यहाँ आपने देखा होगा ओएलएक्स पे जाएंगे, food truck डालेंगे, बहुत सारे food truck सेल हो रहे हैं बनने के बाद। होता क्या है, लागत आती है इसमें। पुराना ही food truck खरीदोगे तो दो लाख से कम नहीं आएगा, और नए वाले को तो आप भूल जाओ, छोटे भी ट्रक आपके लगा के सब कुछ कॉस्ट लगा के छः सात लाख आठ लाख तक आपके लग जाएंगे। पुराना भी खोलते हैं तो दो से तीन लाख से कम नहीं आएगा, ठीक है। तो पहला बिजनेस है, दो तीन लाख का ट्रक लगाएंगे तो वहाँ दिक्कत है। यहाँ क्या है food Cart में, मान लो पचास हज़ार का कार्ड ले लिया, पचास हज़ार लगाते हैं, लाख लाख रुपए में आपका बिजनेस स्टार्ट हो जाता है। लाख नहीं है तो पचास हज़ार में भी बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा, यहाँ दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ क्या है food Cart वाले बिजनेस में, यहाँ ये दिक्कत है, ठीक है जी, ये आपको ध्यान रखना है। अब आगे चलते हैं चौथे पॉइंट की ओर। अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट। दोस्तों डॉक्यूमेंट आपको मैक्सिमम जगह पे क्या है, वो इंडिया इतना ऑर्गेनाइज नहीं हुआ है, लेकिन जो मेन सिटी है वहाँ नगर निगम हो गया, उससे आपको परमिशन लेनी होती है, एक आपको स्लिप मिलती है। अलग अलग नगर निगम के अलग अलग रूल हैं और उसकी अलग अलग फ़ीस है, आ, कुछ जगह मंथली फ़ीस भी है, तो आपको वो आपको एक स्लिप मिल जाती है, उसके अकॉर्डिंग आप आ, वो लगा के आ, कहीं भी सेल कर सकते हैं। नगर निगम से वाले आपसे नॉर्मली एक और दो फोटो मांगते हैं, आपका आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए, ये आपका डॉक्यूमेंट हो गया।
पांचवा है आपका प्रमोशन। देखो दोस्तों, प्रमोशन के लिए मैं बहुत बड़ी बड़ी बातें नहीं बताऊंगा क्योंकि आप mainly food cart business run कर रहे हैं। ऐसा तो है नहीं कि वहाँ आप अपना लैपटॉप रखेंगे, सोशल मीडिया की टीम बैठा देंगे, ठीक है, क्योंकि आजकल ये बहुत चल रहा है कि सोशल मीडिया पर डालो। स्टार्टिंग में वो चीज़ें काम नहीं आने वाली। आपकी प्रमोशन में सबसे अच्छी चीज़ है आपकी, जैसे मैंने पहले बताया, लोकेशन अच्छी होनी चाहिए। लोकेशन जब आपका हिट हो जाए, लोग आपके यहाँ पास आने लग जाएं, उसके बाद इंस्टाग्राम का यूज़ करिए और सोशल मीडिया वाले इन्फ्लुएंसर का यूज़ करिए। और उसके बाद जो सोशल मीडिया वाले हैं, आपके यूट्यूब वाले हैं जो फूड ब्लॉग शूट करते हैं, उनका आप इस्तेमाल करिए। होता क्या है हमारे देश में बड़ा दिक्कत है, लोग पैसा दे के तो बहुत सारे प्रमोशन कराना चाहते हैं, लेकिन जब वही यूट्यूबर आपके यहाँ फ्री में शूट करने आ जाते हैं, आप अगर उन्हें केवल ये भी बोल देंगे ना कि सर आप पचास रुपये का जो बर्गर दिखा रहे हैं आप वो उसके पैसे मत दीजिए, वो उसमें ही खुश हो जाएंगे। देन हम क्या करते हैं, हमें लगता है यार ये तो बहुत सारे आने लग गए, ये तो बेकार है, ये तो फालतू है। दोस्तों इन यूट्यूबर्स ने बहुत सारे लोगों की किस्मत बदली है, बहुत सारे रेस्टोरेंटों को चलाया, कुछ ब्रांड को नीचे से ऊपर ले आए। तो सोशल मीडिया की पावर समझो, कोई आपके पास आ रहा है, आप उसको अगर पैसे भी लेना चाहो उसको क्लियर बोल दो कि हम पहले पैसे लेंगे, आप शूट कर लो, लेकिन आप मना मत करो, ये आपका फ्री में प्रमोशन है। आपने देखा होगा बहुत सारे खाने वाले इन सोशल मीडिया से ही फेमस हुए हैं, लेकिन हम हाल में ही देख रहे हैं बहुत सारे लोग इनके साथ मिसबिहेव भी करने लग जाते हैं, वो गलत है। एक वक्त था जब लोग पैसे देके, और आज भी पैसे देके लोग प्रमोशन करा रहे हैं, वही प्रमोशन आपका फ्री में हो रहा है। एक वीडियो नहीं चलेगी, दो नहीं चलेगी, जब आपके यहाँ लोग आते रहेंगे एक वीडियो चल जाएगी और आपके पास बहुत सारा काम आ जाएगा। और जैसे मैं एग्जांपल बता दूँ, ये आपका पानी पूरी वाली हो गए, और भी बहुत सारे लोग हैं, कुछ का मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, तो वो सभी सोशल मीडिया से ही फेमस हुए। तो अगर आपका खाना अच्छा है तो आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल करिए, आप बिल्कुल food business में सक्सेस हो सकते हैं। हो सकता है कोई पॉइंट रह गया हो तो आप मुझसे कमेंट में पूछ लीजिए, उसके बारे में और डिटेल वीडियो या कमेंट के द्वारा हम आंसर देने की कोशिश करेंगे। और आप किस तरह से ये वीडियो देख रहे हैं और कहाँ आप फूड कार्ट का बिजनेस करना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट में बताइए।